हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अब्दुल बासित और आप देख रहे हैं Salar education. Welcome to Salar education. आज की इस वीडियो में हम Pakistan के पॉलिटिकल सिस्टम को डिटेल में स्टडी करेंगे। शायद ये वीडियो थोड़ी लंबी है, लेकिन ट्रस्ट मी, ये वीडियो देखने के बाद आपको Pakistan के पॉलिटिकल सिस्टम को समझने के लिए कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Pakistan के पॉलिटिकल सिस्टम की तरफ जाने से पहले हम Pakistan का एक शॉर्ट सा ओवरव्यू ले लेते हैं। Pakistan का ऑफिशियल नाम है the Islamic Republic of Pakistan और Pakistan एक फेडरेशन है जिसकी फोर फेडरेटेड यूनिट्स हैं जिनको प्रोविंसेस कहा जाता है। Pakistan के फोर प्रोविंसेस का नाम है बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और सिंध। Pakistan के चार प्रोविंसेस के अलावा Pakistan में दो ऑटोनोमस यूनिट्स भी हैं जिनके नाम हैं आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर जिसको AJK कहा जाता है और दूसरी है गिलगित बल्तिस्तान जिसको GB भी कहा जाता है। इन दो यूनिट्स में से AJK एक इंडिपेंडेंट स्टेट है जिसका अपना कॉन्स्टिट्यूशन है, अपनी लेजिस्लेटिव असेंबली है, अपना सुप्रीम कोर्ट, अपना प्रेसिडेंट और अपना प्राइम मिनिस्टर है, यानी कि ये फुली इंडिपेंडेंट स्टेट है। इसके बरअक्स गिलगित बल्तिस्तान एक टिपिकली ऑटोनोमस यूनिट है। GB बेसिकली कश्मीर का एक पार्ट था जो कश्मीर ने 1949 में कराची एग्रीमेंट के तहत Pakistan को दे दिया था। अगरचे ये दो ऑटोनोमस रीजन डिफेक्टिव तौर पे Pakistan का हिस्सा हैं, लेकिन ये रीजन्स federation of Pakistan का पार्ट नहीं है। इसीलिए Pakistan की National Assembly में GB और आज़ाद कश्मीर के नुमाइंदों की कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है। अब हम Pakistan के पॉलिटिकल सिस्टम की तरफ आते हैं। किसी भी मुल्क का पॉलिटिकल सिस्टम उस अरेंजमेंट को कहते हैं जिसके तहत उस मुल्क को चलाया जाता है और उस अरेंजमेंट की रिटन फॉर्म को उस मुल्क का कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। Pakistan एक फेडरल पार्लियामेंट्री डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है, यानी Pakistan में पार्लियामेंट्री सिस्टम है जिसे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और Pakistan का ये सिस्टम Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन पर बेस्ड है और इस कॉन्स्टिट्यूशन का नाम है the constitution of the Islamic Republic of Pakistan. ये कॉन्स्टिट्यूशन ट्वेल्थ अप्रैल 1973 को Pakistan की कंस्टिट्यूएंट असेंबली ने पास किया था। कंस्टिट्यूएंट असेंबली वो होती है जो कॉन्स्टिट्यूशन को बनाती है और ये कॉन्स्टिट्यूशन 14 अगस्त 1973 को इस मुल्क में लागू किया गया था। Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक Pakistan के पॉलिटिकल सिस्टम जिसे गवर्नमेंट भी कहते हैं उसकी तीन ब्रांचेस हैं। पहली ब्रांच है Legislature, दूसरी है Executive और the third one is judiciary. अगर हम जनरली बात करें तो जो Legislature होती है इसका काम होता है कानून को बनाना और जो Executive होती है इसका काम होता है उस कानून को मुल्क के अंदर लागू करना, और जो judiciary है, judiciary का काम यह होता है कि वो उस कानून को इंटरप्रेट करे, यानी अगर कोई कानून की खिलाफ वर्जी करता है उसको सज़ा दे, और अगर कोई कानून को गलत इंटरप्रेट करता है तो ये judiciary का काम है कि वो बताए कि क्या कानून है और क्या कानून नहीं है। यहाँ पर आपको एक बात पता होनी चाहिए, आमतौर पर लोग Executive को गवर्नमेंट कह देते हैं, लेकिन political science में गवर्नमेंट एक कंट्री के पूरे पॉलिटिकल सेटअप को कहते हैं जिसमें Legislature, Executive और judiciary तीनों आते हैं। चलिए अब हम Pakistan की Legislature, Executive और judiciary को एक एक करके डिटेल में स्टडी करते हैं। Let's start with the legislature of Pakistan.
Pakistan की Legislature को Parliament भी कहते हैं और Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 50 के मुताबिक Parliament और प्रेसिडेंट को कलेक्टिवली मजलिस शूरा भी कहते हैं। सो जब भी मैं मजलिस शूरा कहूँगा तो इसका मतलब होगा प्रेसिडेंट और Parliament दोनों। इसके बरअक्स जब मुझे Legislature की बात करनी होगी तो मैं वर्ड Parliament कहूँगा या फिर सिंपली Legislature कहूँगा। तो चलिए अब हम Pakistan की Parliament को समझते हैं, देखते हैं कि इसकी क्या स्ट्रक्चर है और इसको कैसे इलेक्ट किया जाता है और वो क्या काम करती है और कैसे काम करती है। Pakistan की Parliament के दो हाउसेज हैं जिन्हें हम Parliament के चैम्बर्स भी कहते हैं। Parliament के अपर हाउस को सेनेट कहते हैं और उर्दू में इसका नाम है ईवान बाला। इसके बरअक्स Parliament का जो लोअर हाउस है इसको कहते हैं National Assembly और उर्दू में इसका नाम है ईवान ज़ेरीं। जो Pakistan की National Assembly है उसके मेंबर्स को Pakistan के अवाम डायरेक्टली इलेक्ट करते हैं, लेकिन जो सेनेट के मेंबर हैं यानी Parliament का जो अपर हाउस है उसके जो मेंबर्स हैं उनको Pakistan के अवाम डायरेक्टली इलेक्ट नहीं करते, बल्कि उनको एक इनडायरेक्ट इलेक्शन के थ्रू इलेक्ट किया जाता है, जिसको हम आगे जाके इस वीडियो में डिस्कस करें। National Assembly of Pakistan. National Assembly Parliament का लोअर हाउस है और इसका एक ओवरव्यू हम ऑलरेडी देख चुके हैं। अब हम इसकी डिटेल जानते हैं। Members of the National Assembly. सबसे पहले देखते हैं कि कौन National Assembly का मेंबर बन सकता है। Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 62 और 63 के मुताबिक Pakistan का कोई भी शहरी जिसकी एज एटलीस्ट 24 ईयर हो या उससे ज़्यादा हो वो National Assembly का मेंबर बन सकता है। इसके अलावा National Assembly का मेंबर बनने के लिए कुछ और कंडीशंस भी हैं, वो भी इन्हीं दो आर्टिकल्स में दी गई हैं। पहली कंडीशन ये है कि वो शख्स जो National Assembly का मेंबर बनना चाहता है उसके लिए ज़रूरी है कि उसका नाम इलेक्टोरल रोल में मौजूद होना चाहिए। इलेक्टोरल रोल उस लिस्ट को कहा जाता है जिसमें उन लोगों के नाम होते हैं जो वोट कास्ट कर सकते हैं। National Assembly का मेंबर बनने के लिए दूसरी कंडीशन ये है कि एक शख्स का नाम उस प्रोविंस के इलेक्टोरल रोल में होना चाहिए जिस प्रोविंस को वो National Assembly में रिप्रेजेंट करेगा। फॉर एग्जांपल, अगर आप National Assembly में पंजाब को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो आपका नाम पंजाब के इलेक्टोरल रोल में मौजूद होना चाहिए। अगर आप सिंध को करना चाहते हैं तो सिंध के इलेक्टोरल रोल में होना चाहिए। तो इसी तरह किसी और प्रोविंस को करना चाहते हैं तो उसके इलेक्टोरल रोल में आपका नाम होना लाजमी है। अगर आपको पता हो तो कुछ ममालिक में ये कानून भी होता है कि एक शख्स सिर्फ उस कंस्टिट्यूएंसी यानी हल्का या फिर एरिया से वोट लड़ सकता है जिस कंस्टिट्यूएंसी का वो परमानेंट रेजिडेंट हो, लेकिन Pakistan में ये कानून मौजूद नहीं है। Pakistan में एक शख्स अपने प्रोविंस में किसी भी कंस्टिट्यूएंसी से वोट लड़ सकता है। इसके अलावा एक शख्स एक टाइम पे एक से ज़्यादा कंस्टिट्यूएंसी से भी वोट लड़ सकता है। फॉर एग्जांपल 2022 में Imran Khan ने एक टाइम पे 17 कंस्टिट्यूएंसी से वोट लड़ा था।
National assembly का मेंबर बनने के लिए तीसरी कंडीशन ये है कि वो शख्स जो मेंबर ऑफ National Assembly यानी एमएनए बनना चाहता है वो कन्विक्टेड नहीं होना चाहिए। कन्विक्टेड उस शख्स को कहते हैं जिसको किसी कोर्ट ने उस पर कोई जुर्म साबित होने के बाद उसे सजा दी हो। इसके अलावा एमएनए बनने के लिए एक मुस्लिम कैंडिडेट के लिए ज़रूरी है कि उसके पास बेसिक इस्लामिक नॉलेज होना चाहिए और वो सादिक और अमीन होना चाहिए। अगर कोई कैंडिडेट नॉन मुस्लिम है तो उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि उसके पास इस्लामिक नॉलेज होना चाहिए, अलबत्ता वो एक अच्छी रेपुटेशन का मालिक होना चाहिए। इसके अलावा अगर कोई ऐसा शख्स है जिसने Pakistan बनने के बाद यानी 1947 के बाद ये कोशिश की हो कि Pakistan को ख़त्म कर दिया जाए या फिर Pakistan की इंटीग्रिटी के ख़िलाफ़ कोई उसने काम किया हो और उस पर वो चीज़ साबित हो गई हो, तो ऐसा शख्स भी Pakistan की National Assembly का मेंबर नहीं बन सकता। अभी हमने देखा कि Pakistan की National Assembly का मेंबर बनने के लिए क्या कंडीशंस हैं। अब हम देखते हैं कि National Assembly के कितने मेंबर्स हैं और National Assembly की सीट्स को प्रोविंसेस के दरमियान कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। Pakistan की National Assembly Pakistan की Parliament का लोअर हाउस है और ये हाउस Pakistan के लोगों को रिप्रेजेंट करता है। Pakistan के फोर प्रोविंसेस हैं जिनकी पॉपुलेशन की स्ट्रेंथ में काफ़ी डिफरेंस है। पंजाब सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड है, उसके बाद सिंध का नंबर आता है, उसके बाद केपी और देन बलोचिस्तान। चूंकि National Assembly लोगों को रिप्रेजेंट करती है तो इसलिए National Assembly में हर प्रोविंस को उसकी पॉपुलेशन की स्ट्रेंथ की बेस पे रिप्रेजेंटेशन मिलती है। यानी जो प्रोविंस जितना ज़्यादा पॉपुलेटेड होगा उसकी National Assembly में उतनी ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन होगी। Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन में ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट के बाद Pakistan की National Assembly की टोटल स्ट्रेंथ है 336, यानी National Assembly में टोटल 336 सीट्स हैं। कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक इन सीट्स को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, जनरल सीट्स और रिजर्व सीट्स। National Assembly में 266 जनरल सीट्स हैं और 70 रिजर्व सीट्स हैं और इन 70 रिजर्व सीट्स में 60 वुमेन्स के लिए रिजर्व हैं और 10 मिनॉरिटीज के लिए। जो जनरल सीट्स हैं उनको डायरेक्ट इलेक्शन के थ्रू फिल किया जाता है, लेकिन जो रिजर्व सीट्स हैं उनको इलेक्शन के थ्रू फिल नहीं किया जाता, बल्कि वो पॉलिटिकल पार्टीज जिन्होंने एटलीस्ट 5% जनरल सीट्स विन की होती हैं वो अपनी मर्जी के लोगों को इन सीट्स पर अपॉइंट करते हैं। अब ये अपॉइंटमेंट्स कैसे होती हैं, हम National Assembly के इलेक्शन वाले सेक्शन में इस चीज़ को देखेंगे। आपकी स्क्रीन पर एक टेबल आ रहा है। इस टेबल में आप देख सकते हैं कि National Assembly की सीट्स को प्रोविंसेस के दरमियान कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। अगर हम इस टेबल को डिस्कस करें तो यहाँ पे हमारे पास सबसे पहला प्रोविंस है बलोचिस्तान और इसके पास जो जनरल सीट्स हैं वो हैं 16 और रिजर्व सीट्स हैं इसके पास कितनी, 4 और टोटल सीट्स हैं इसकी 20। दूसरे नंबर पे आता है खैबर पख्तूनख्वा, इसके पास जनरल सीट्स हैं 45 और रिजर्व सीट्स हैं कितनी, 10 और इसकी टोटल सीट हैं 55।
थर्ड नंबर पे आता है पंजाब। पंजाब की जो जनरल सीट्स हैं वो हैं 141 और जो इसकी वुमेन के लिए रिजर्व सीट्स हैं वो हैं 32 और इसकी टोटल सीट्स हैं नेशनल असेंबली में 173। फोर्थ नंबर पे आता है सिंध। सिंध की जो जनरल सीट्स हैं वो है 61 और इसकी रिजर्व सीट्स हैं 14 और इसकी टोटल सीट्स जो हैं वो बनती हैं 75। उसके बाद जो है हमारे पास है फेडरल कैपिटल यानी इस्लामाबाद का एरिया, ये किसी प्रोविंस में नहीं आता, तो इसकी जो सीट्स हैं वो हैं थ्री। इन सीट्स के अलावा दस सीट्स ऐसी हैं जो मिनॉरिटीज़ के लिए रिजर्व हैं। ये जो सीट्स हैं ये किसी प्रोविंस के लिए मुख्तास नहीं हैं, बल्कि इन सीट्स को फिल करने के लिए दस नॉन मुस्लिम मेंबर्स को Pakistan के किसी भी हिस्से से लिया जा सकता है। ये वीडियो मैं 29 जनवरी 2023 को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अगर आप इस वक्त नेशनल असेंबली की वेबसाइट पर जाएं तो वहाँ पे लिखा है कि नेशनल असेंबली के टोटल मेंबर्स 342 हैं और मैंने आपको बताया कि नेशनल असेंबली की टोटल सीट्स हैं 336। अब आप कहेंगे कि ये कैसे पॉसिबल है कि नेशनल असेंबली में 336 सीट्स हैं और नेशनल असेंबली के मेंबर्स की तादाद 342 है। क्या सिक्स मेंबर असेंबली में खड़े हैं? ऐसा नहीं है। ये नेशनल असेंबली की सीट्स और उसमें मौजूद मेंबर्स के नंबर्स में जो कंट्राडिक्शन है, इसकी रीज़न ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट और 2017 का सेंसस है। ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट से पहले Pakistan की नेशनल असेंबली की 342 सीट्स थी और इन सीट्स की प्रोविंसेस के दरमियान जो डिस्ट्रीब्यूशन थी वो आप अपनी स्क्रीन पर मौजूद टेबल में देख सकते हैं। ये जो डिस्ट्रीब्यूशन की स्कीम है ये मुशर्रफ के टाइम से चली आ रही है, लेकिन 2017 में Pakistan में सेंसस हुआ। इस सेंसस के रिजल्ट से पता चला कि बलोचिस्तान की पॉपुलेशन रिलेटिवली इंक्रीज हुई है और पंजाब की पॉपुलेशन रिलेटिवली डिक्रीज हुई है। इसी तरह केपीके की भी पॉपुलेशन इंक्रीज हुई है, बट जो सिंध था उसकी पॉपुलेशन सेम रही है। चूंकि नेशनल असेंबली में हर प्रोविंस को उसकी पॉपुलेशन की स्ट्रेंथ की बेस पर रिप्रेजेंटेशन मिलती है, तो इसलिए Parliament ने यह डिसाइड किया कि नेशनल असेंबली में बलोचिस्तान और केपीके की सीट्स को इंक्रीज किया जाएगा और पंजाब की सीट्स को कम किया जाएगा। इस सेंसस के अलावा 2018 में Parliament ने ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट पास की, जिसके जरिए फाटा को केपीके का हिस्सा बना दिया गया। फाटा बेसिकली एक स्पेशल एरिया था और इसको प्रोविंसेस से हटकर नेशनल असेंबली में रिप्रेजेंटेशन दी गई थी। चूंकि ये एक स्पेशल एरिया था, इस वजह से इसकी आबादी से ज़्यादा, यानी आबादी के लिहाज से जितनी सीट्स बनती थी उससे ज़्यादा सीट्स इसको दी थी, यानी फाटा को थोड़ा सा स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जाता था। जब ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट के बाद फाटा केपीके का हिस्सा बना तो वो फाटा के लिए जो स्पेशल ट्रीटमेंट था वो भी ख़त्म हो गया। 2017 के सेंसस की वजह से केपीके की सीट्स बढ़नी थी, ठीक है, बट जो फाटा था उसको जो स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जाता था, जब वो केपीके में आया तो वो स्पेशल ट्रीटमेंट खत्म हो गया, तो उसकी वजह से सीट्स कम होनी थी। तो Parliament ने टोटल मैथ वगैरह करके फाइनल ये डिसाइड किया कि पीके, जिसमें अब फाटा भी शामिल था, उसकी सीट्स के नंबर को इतना रखा जाएगा जितना केपीके और फाटा दोनों की सीट्स का ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट पास होने से पहले था, यानी उसकी सीट्स ओवरऑल सेम ही रही। सो, आपकी स्क्रीन पर एक टेबल आ रहा होगा। इस टेबल का हम नाम रख लेते हैं टेबल ए। इस टेबल में नेशनल असेंबली की सीट्स की ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट से पहले वाली डिस्ट्रीब्यूशन बताई गई है। आपकी स्क्रीन पर एक और टेबल आ रहा होगा। इस टेबल का हम नाम रख लेते हैं टेबल बी। ये टेबल नेशनल असेंबली की सीट्स की ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट के बाद की डिस्ट्रीब्यूशन बता रहा है। ये वो टेबल है जो मैं पहले ही डिस्कस कर चुका हूं। इस टेबल में आप देख सकते हैं, अगर आप इसको टेबल ए के साथ कंपेयर करें तो आप देखेंगे कि नेशनल असेंबली की जो सीट्स थी वो ओवरऑल डिक्रीज हुई हैं। पहले कितनी थी? 342, अब कितनी हो गई है? 336। अब हम अपने क्वेश्चन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन ये था कि जो सीट्स हैं नेशनल असेंबली की जो सीट्स हैं वो हैं 336 और नेशनल असेंबली के जो मेंबर्स हैं इस वक्त वो हैं 342। अब ऐसा क्यों है? अब इस क्वेश्चन की तरफ आते हैं। जो 2018 का इलेक्शन हुआ था वो पुरानी वाली स्कीम की बेस पर हुआ था, यानी टेबल ए वाली स्कीम की बेस पर हुआ था। और ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट में कहा गया है कि टेबल बी वाली स्कीम को 2023 के जनरल इलेक्शन में फॉलो किया जाएगा। दूसरे अल्फाज में जो नेशनल असेंबली की सीट्स हैं और जो उसके मेंबर्स हैं, मौजूदा मेंबर्स जो हैं, इनके नंबर्स में जो कंट्राडिक्शन है, इसकी रीज़न ये है कि नेशनल असेंबली की सीट्स कम कर दी गई हैं ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट के बाद, लेकिन जो पुराने मेंबर इलेक्ट हुए हुए थे वो अभी तक रिटायर नहीं हुए। जब वो रिटायर हो जाएंगे 2023 के एंड में तो कंट्राडिक्शन ख़त्म हो जाएगी। 2023 के इलेक्शन के बाद नेशनल असेंबली में 336 मेंबर्स होंगे, यानी जितनी नेशनल असेंबली की सीट्स हैं उतने ही मेंबर होंगे। आई होप कि आपको समझ आई होगी कि इस वक्त नेशनल असेंबली की सीट्स 336 और नेशनल असेंबली के मेंबर्स 342 क्यों हैं। यहाँ पर एक ट्विस्ट और भी है, वो ये है कि नेशनल असेंबली ने 2019 में ट्वेंटी सिक्स्थ अमेंडमेंट पास की है, जिसके थ्रू नेशनल असेंबली की सीट्स को 336 से बढ़ाकर दोबारा 342 कर दिया गया है। लेकिन ये अमेंडमेंट अभी तक सेनेट ने पास नहीं की है, इसलिए ये अभी तक कानून नहीं बनी। अगर ये अमेंडमेंट पास हो जाती है, सेनेट से ये अमेंडमेंट पास हो जाती है, तो नेशनल असेंबली की सीट्स 336 से बढ़कर दोबारा 342 हो जाएंगी और नेशनल असेंबली की सीट्स की डिस्ट्रीब्यूशन आपके स्क्रीन पर मौजूद टेबल के मुताबिक होगी। इस टेबल को हम नाम दे देते हैं टेबल थ्री। ये डिस्ट्रीब्यूशन अभी हुई नहीं है, अगर ये ट्वेंटी सिक्स्थ अमेंडमेंट पास होती है तभी ये होगी। अब हम देखते हैं कि Pakistan की नेशनल असेंबली के मेंबर्स को कैसे इलेक्ट किया जाता है। Pakistan की कॉन्स्टिट्यूशन में ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट के पास होने के बाद Pakistan की नेशनल असेंबली की टोटल 336 सीट्स हैं।
इन 336 सीट्स में से 266 सीट्स को जनरल सीट कहा जाता है और जो बाकी 70 सीट्स हैं इनको रिजर्व सीट्स कहा जाता है। इन 70 रिजर्व सीट्स में से 60 सीट्स वुमेन के लिए रिजर्व हैं और जो बाकी 10 सीट्स हैं वो मिनॉरिटीज़ के लिए रिजर्व हैं। चूँकि नेशनल असेंबली में दो तरह की सीट्स हैं और इन दो तरह की सीट्स को फिल करने के लिए डिफरेंट टाइप के इलेक्शंस होते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि जनरल सीट्स पर इलेक्शन कैसे होते हैं। जनरल सीट्स पर जो इलेक्शन का मेथड है उसे हम first past the post voting system कहते हैं। First past the post voting system voting का सबसे सिंपल और शायद सबसे ज्यादा इनएफिशिएंट सिस्टम है। इस सिस्टम में नेशनल असेंबली की जितनी सीट्स फिल करनी होती हैं मुल्क को उतनी ही कंस्टिट्यूएंसीज में डिवाइड कर दिया जाता है और हर एक कंस्टिट्यूएंसी में इक्वल नंबर ऑफ पीपल रहते हैं, यानी कि इन कंस्टिट्यूएंसीज की जो स्ट्रेंथ है, पॉपुलेशन की जो स्ट्रेंथ है वो सेम होती है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि Pakistan की नेशनल असेंबली की 266 ऐसी सीट्स हैं जिनको first past the post system के थ्रू फिल करना होता है, तो इसलिए Pakistan को 266 कंस्टिट्यूएंसीज में तकसीम किया गया है। चूँकि ये कंस्टिट्यूएंसीज जो है पॉपुलेशन की बेस पर हैं, इसलिए ज़्यादा कंस्टिट्यूएंसी किस में है? पंजाब में, और उससे कम सिंध में, और देन केपीके में, और देन बलोचिस्तान में। आप अपनी स्क्रीन पर मौजूद टेबल में देख सकते हैं कि किस प्रोविंस में कितनी कंस्टिट्यूएंसीज हैं। अब हम एक कंस्टिट्यूएंसी के लेवल पर आ जाते हैं। एक कंस्टिट्यूएंसी के अंदर एक पॉलिटिकल पार्टी अपना सिर्फ और सिर्फ एक ही मेंबर वोट लड़ने के लिए खड़ा कर सकती है। हर पार्टी इस तरह अपना एक एक मेंबर एक एक कंस्टिट्यूएंसी में खड़ा करेगी। इसके अलावा कोई भी शख्स जो Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक वोट लड़ने के लिए एलिजिबल है वो एज ए इंडिपेंडेंट कैंडिडेट भी खड़ा हो सकता है। इंडिपेंडेंट कैंडिडेट को उर्दू में आज़ाद उम्मीदवार भी कहते हैं। जिस जिसने वोटिंग में पार्टिसिपेट करना होता है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ Pakistan के पास अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह जमा करवाता है और इलेक्शन कमीशन उन कैंडिडेट्स के नाम फाइनल करके पब्लिश कर देता है जो वोटिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, और इलेक्शन की एक डेट भी अनाउंस कर देता है। वोटिंग की जो डेट फिक्स होती है उस पर इलेक्शन होते हैं और शाम को इलेक्शन का रिजल्ट अनाउंस कर दिया जाता है। मानो हमारे पास 266 कंस्टिट्यूएंसीज में से एक कंस्टिट्यूएंसी का नाम है एन ए वन। इस कंस्टिट्यूएंसी में चार पार्टीज ने अपने कैंडिडेट खड़े किए हैं और उन पार्टीज के नाम हैं P one, P two, P three और पी फोर। इसके अलावा यहाँ पर टू इंडिपेंडेंट कैंडिडेट भी थे जिनके नाम हैं I one and I two. यहाँ पर हम कंसीडर कर लेते हैं कि एन ए वन कंस्टिट्यूएंसी में 2200 टोटल वोट्स थे और सिर्फ 1000 लोगों ने यहाँ पे वोट कास्ट किया है।
और एन ए वन का जो हमारा फ़र्जी रिज़ल्ट है वो आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। अगर यहाँ पे आप देखें तो पी वन जो है इसने कितने वोट हासिल किए हैं, एक सौ बारह। पी टू जो है इसने कितने हासिल किए हैं, चार सौ दस। इसी तरह पी थ्री ने पचासी और पी फोर ने एक सौ चौदह, इंडिपेंडेंट वन ने एक सौ बत्तीस और इंडिपेंडेंट टू ने एक सौ सैंतालीस। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा वोट किसके हैं, पी टू के, क्योंकि पी टू पार्टी के कैंडिडेट ने सबसे ज़्यादा वोट लिए हैं, यानी जो दूसरे मेंबर्स थे, जो दूसरे कैंडिडेट थे उनसे ज़्यादा वोट लिए हैं। तो first past the post voting system के मुताबिक ये विनर है। So first past the post voting system में वो विनर होता है जो टोटल वोट कास्ट में से मेजॉरिटी वोट हासिल करता है। इस सिस्टम में इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता कि टोटल कितने लोगों ने वोट दिए। यहाँ पे हमारे केस में देखिए, हमारे पास 2200 वोट टोटल थे, लेकिन सिर्फ 1000 लोगों ने वोट डाले। ये सिर्फ एक कंस्टिट्यूएंसी का रिजल्ट था। जब सब कंस्टिट्यूएंसीज के रिजल्ट आ जाएंगे तो इलेक्शन कमीशन उस पार्टी को विनर डिक्लेयर कर देगी जो ज़्यादा कंस्टिट्यूएंसीज में जीती हुई होगी। चलिए अब हम देखते हैं कि नेशनल असेंबली की जो 70 रिजर्व सीट्स हैं उनको कैसे फिल किया जाता है। इन 70 रिजर्व सीट्स में से 10 सीट्स जो हैं वो मिनारिटी के लिए मुख्तस हैं और जो बाकी 60 सीट्स हैं ये लेडीज़ के लिए यानी वुमेन के लिए रिजर्व हैं। इन सीट्स के लिए कोई इलेक्शन नहीं होता, बल्कि इन सीट्स को प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के सिस्टम के थ्रू फिल किया जाता है। ये सिस्टम कुछ ऐसे वर्क करता है। रिजर्व सीट्स को उन पार्टीज के दरमियान तकसीम कर दिया जाता है जिन्होंने जनरल इलेक्शन में कम अज़ कम फाइव परसेंट यानी फोर्टीन सीट्स हासिल की हों। इसके बरअक्स वो पार्टीज जो जनरल इलेक्शन में फाइव परसेंट से कम सीट्स विन करती हैं उनको कोई भी रिजर्व सीट्स नहीं दी जाती। जहां तक पार्टीज के दरमियान रिजर्व सीट्स की डिस्ट्रीब्यूशन की बात है तो वो इस बात पे डिपेंड करती है कि किस पार्टी ने जनरल इलेक्शन में कितनी ज़्यादा सीट्स ली हैं। जिस पार्टी ने जितनी ज़्यादा जनरल सीट्स जीती होंगी उसको इतनी ज़्यादा रिजर्व सीट्स मिलेंगी। जब रिजर्व सीट्स एक पार्टी को एलोकेट हो जाती हैं तो वो पार्टी अपनी मर्जी से किसी भी पर्सन को असेंबली में ला सकती है। यहाँ पे एक बात आपने और याद रखनी है, जो वुमेन वाली सीट्स हैं वहाँ पे आपकी स्क्रीन पर जो टेबल आ रहा है इसमें आप देख सकते हैं कि पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और केपी के वहाँ पे मुख्तस किया हुआ है कि इस प्रोविंस से इतनी ख़वातीन को रिजर्व सीट्स पे लाया जा सकता है और दूसरे प्रोविंस से इतना। तो अब जो ओवरऑल पार्टी है इसको ये चीज़ मेंटेन करनी पड़ेगी, ठीक है। अगर एक पार्टी को पंजाब की रिजर्व सीट्स मिली हैं तो वो पंजाब से ही किसी को यहाँ पे अपॉइंट कर सकता है। लेकिन जो मिनारिटीज़ वाली सीट्स हैं उनमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, वहाँ पे प्रोविंस की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है।
जिस पार्टी के पास वो सीट्स होंगी वो जहां से मर्जी चाहे नॉन मुस्लिम मेंबर्स को एलोकेट कर सकता है। हमने Pakistan की National Assembly के बारे में कुछ डिटेल्स देख ली हैं। अब हम Pakistan के Parliament के अपर हाउस के बारे में जानते हैं। Parliament के अपर हाउस को सेनेट कहते हैं। जहां Pakistan की National Assembly Pakistan के लोगों को रिप्रेजेंट करती है, वहीं सेनेट federation of Pakistan के प्रोविंसेस को रिप्रेजेंट करती है। चूंकि फेडरेशन में तमाम यूनिट्स इक्वल होती हैं, तो इसलिए सेनेट में हर प्रोविंस को इक्वल नंबर ऑफ सीट्स दी जाती हैं। Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक एक ख़ास प्रोसीजर के थ्रू National Assembly को डिसॉल्व किया जा सकता है, लेकिन Pakistan की सेनेट को किसी लीगल मेथड के थ्रू डिसॉल्व नहीं किया जा सकता। इसी वजह से सेनेट को हाउस ऑफ कंटिन्यूटी भी कहा जाता है। इवन जब सेनेट के इलेक्शन हो रहे होते हैं उस वक्त भी सेनेट को डिसॉल्व नहीं किया जाता। सेनेट के इलेक्शन हर तीन साल के बाद होते हैं और हर इलेक्शन में सिर्फ सेनेट के हाफ मेंबर्स ही रिन्यू किए जाते हैं। दूसरे अल्फाज में सेनेट का हर मेंबर छः साल के लिए एज ए सेनेटर एक्ट करता है। Who can become a member of the Senate? Senate का मेंबर बनने के लिए तमाम वही क्वालिफिकेशंस हैं जो National Assembly का मेंबर बनने के लिए ज़रूरी हैं, लेकिन सेनेट के केस में एज की लिमिट थोड़ी हाई है। National Assembly का मेंबर बनने के लिए एक कैंडिडेट की एज एटलीस्ट 25 ईयर होनी चाहिए। इसके बरअक्स सेनेट का मेंबर बनने के लिए एक कैंडिडेट की एज एटलीस्ट 30 ईयर्स होनी चाहिए। Distribution of seats in Senate. चूंकि सेनेट federation of Pakistan की यूनिट्स यानी प्रोविंसेस को रिप्रेजेंट करती है, तो इसलिए सेनेट में हर प्रोविंस की सीट्स इक्वल होती हैं। Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन में ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट के बाद सेनेट की टोटल सीट्स हैं 96 और हर एक प्रोविंस को 23 सीट्स मिली हुई हैं। इसके अलावा जो चार सीट्स बचती हैं वो इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी को दी गई हैं। इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी किसी भी प्रोविंस का हिस्सा नहीं है। आप अपनी स्क्रीन पर मौजूद टेबल में सेनेट में मौजूद सीट्स की डिस्ट्रीब्यूशन देख सकते हैं। एक तरफ तमाम प्रोविंसेस को इक्वल सीट्स दी गई हैं, बट जो प्रोविंसेस की सीट्स हैं उनको भी डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, यानी एक प्रोविंस की जो सीट्स हैं उसकी भी चार टाइप्स हैं। इनमें से जो 23 सीट्स हैं इनमें से एक प्रोविंस की 14 जो सीट्स हैं उनको जनरल सीट्स कहा जाता है। उसके अलावा जो 4 सीट्स हैं वो वुमेन के लिए रिजर्व। इसी तरह 4 सीट्स जो हैं वो टेक्नोक्रेट्स और उलेमा के लिए मुख्तस की गई हैं और एक सीट जो बचती है वो नॉन मुस्लिम कैंडिडेट के लिए रिजर्व है। जो इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी की सीट्स हैं चार सीट्स, उनमें से दो सीट्स जनरल सीट्स हैं और एक सीट वुमेन के लिए रिजर्व है और एक उलेमा या टेक्नोक्रेट्स के लिए रिजर्व है। Election to the Senate.
According to the Constitution of Pakistan, senators are elected through the system of proportional representation using single transferable vote. जितना लंबा इस सिस्टम का नाम है ये इतना मुश्किल है नहीं है, इसको हम अभी आसानी से समझ लेंगे। इस सिस्टम की डिटेल में जाने से पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि सेनेटर्स को इलेक्ट कौन करता है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि सेनेट में हर प्रोविंस की सीट्स इक्वल होती हैं। आप अपनी स्क्रीन पर मौजूद टेबल में सेनेट की सीट्स की डिस्ट्रीब्यूशन देख सकते हैं। सेनेट में टोटल 96 सीट्स हैं, जिनमें से हर प्रोविंस की 23 सीट्स हैं और जो बाकी चार सीट्स हैं ये इस्लामाबाद को दी जाती हैं। जो पंजाब के 23 सेनेटर्स हैं उनको पंजाब असेंबली के मेंबर्स इलेक्ट करते हैं। इसी तरह जो सिंध के 23 सेनेटर्स हैं इनको सिंध असेंबली के मेंबर्स इलेक्ट करते हैं। केपी के सेनेटर्स को केपी के असेंबली के मेंबर्स इलेक्ट करते हैं और बलोचिस्तान के जो सेनेटर्स हैं उनको बलोचिस्तान असेंबली के मेंबर इलेक्ट करते हैं। जहां तक इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी के सेनेटर्स की बात है तो इनको पाकिस्तान की National Assembly के मेंबर्स इलेक्ट करते हैं। चलिए अब हम देखते हैं कि सेनेट के इलेक्शंस कैसे होते हैं। अगर आप सेनेट का इलेक्शन लड़ना चाहते हैं तो आपकी एज 30 से ज़्यादा होनी चाहिए या 30 ईयर होनी चाहिए और आपके जो तमाम रेलिवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपके पास मौजूद होने चाहिए और साथ आपको ये मेंशन करना होगा कि आप कौन सी सीट के लिए इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, जनरल सीट के लिए, वुमेन के लिए जो रिजर्व है उस सीट के लिए, या फिर उलमा के लिए, या फिर नॉन मुस्लिम के लिए। जब सब कैंडिडेट अपने अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करवा देंगे तो इलेक्शन कमीशन इलेक्शन की एक डेट फिक्स कर देगा और साथ में ये भी बता देगा कि कौन-कौन कैंडिडेट इस दफ़ा इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। वोटिंग वाले दिन हर वोटर को एक कॉपी मिलेगी और इस कॉपी में चार बैलेट पेपर होंगे। पहले बैलेट पेपर पर उन तमाम कैंडिडेट के नाम लिखे होंगे एक लाइन में जो जनरल सीट पर इलेक्शन लड़ रहे होंगे और दूसरे बैलेट पेपर पर उन तमाम कैंडिडेट्स के नाम लिखे होंगे जो वुमेन के लिए रिजर्व सीट्स पर वोट लड़ रहे होंगे। इसी तरह जो थर्ड बैलेट पेपर होगा उस पर उन तमाम कैंडिडेट्स के नाम लिखे होंगे जो उलमा या फिर टेक्नोक्रेट की सीट्स के लिए वोट लड़ रहे होंगे और उसके अलावा जो फोर्थ बैलेट पेपर होगा उस पर उन तमाम कैंडिडेट्स के नाम लिखे होंगे जो नॉन मुस्लिम मेंबर के लिए रिजर्व सीट्स पर इलेक्शन लड़ रहे होंगे। जब सेनेटर के इलेक्शन हो रहे होते हैं तो एक वोटर अपने पसंदीदा कैंडिडेट के आगे मोहर का निशान नहीं लगाता, बल्कि वो अपने पसंद के हिसाब से हर कैंडिडेट को नंबर देता है। फॉर एग्जांपल, उसका जो पसंदीदा कैंडिडेट है उसको वो नंबर वन देगा, जो उससे कम पसंदीदा है उसको टू देगा। इसी तरह थ्री, फोर, फाइव, सिक्स वो अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से नंबरिंग करेगा। वो तमाम बैलेट पेपर्स पर इसी तरह अपने प्रेफरेंस के हिसाब से नंबरिंग करेगा और जो अपनी कॉपी होगी, बैलेट की जो कॉपी होगी, बैलेट पेपर होंगे जिसमें चार, वो कॉपी इलेक्शन कमीशन के पास सबमिट करवा देगा। जब सब वोटर्स अपना वोट कास्ट कर लेते हैं तो इलेक्शन कमीशन इलेक्शन का रिजल्ट बनाता है। इस सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग सिस्टम में एक कैंडिडेट को सेनेट में सीट हासिल करने के लिए वोट्स का एक ख़ास नंबर चाहिए जिसे कोटा कहते हैं, और ये कोटा दो फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। टोटल नंबर ऑफ वोट्स यानी वो वोट्स जो कास्ट हुए हैं, और टोटल नंबर ऑफ सीट्स यानी वो सीट्स जिनको फिल करना है। फॉर एग्जांपल, अगर पंजाब की सेवन जनरल सीट्स की इलेक्शन हो रहा है तो कोटा कुछ और होगा, और अगर वुमेन के लिए रिजर्व सीट्स में से दो सीट्स पर इलेक्शन हो रहा है तो इसके लिए कोटा कुछ और होगा। फॉर एग्जांपल, अगर हम कंसीडर करते हैं कि पंजाब के 371 मेंबर्स में से सिर्फ 360 मेंबर्स ने ही वोट कास्ट किए हैं, और जो जनरल सीट्स हैं वो हमने फिल करनी है सेवन, और जो वुमेन के लिए जो रिजर्व सीट्स हैं उनमें से हमने दो सीट्स को फिल करना है। तो इस केस में जो जनरल सीट्स है उसके लिए कोटा होगा 360 divided by seven is equal to 51, यानी कि जनरल सीट, एक जनरल सीट विन करने के लिए एक कैंडिडेट को एटलीस्ट 51 वोट्स चाहिए, ठीक है, यानी इसका कोटा होगा 51। दूसरे अल्फाज में एक कैंडिडेट को पंजाब की एक जनरल सीट पर इलेक्ट होने के लिए एटलीस्ट 51 वोट्स चाहिए। अगर वोट कास्ट वही 360 हो तो एक कैंडिडेट को वुमेन की रिजर्व सीट पर इलेक्ट होने के लिए कितने वोट चाहिए वो हम देखते हैं। 360 यानी हमारे जो टोटल वोट कास्ट है divided by number of seats, यहाँ पे हमारे पास सीट्स कितनी हैं, टू सीट्स हैं, यानी वुमेन वाली हमने टू सीट्स फिल करनी है। तो इसको हम डिवाइड करें तो हमारे पास इसका आंसर आता है 180, यानी कि एक वुमेन की रिजर्व सीट पर इलेक्ट होने के लिए एक कैंडिडेट को एटलीस्ट 180 वोट्स चाहिए। इस कोटा के फार्मूला को आप किसी भी प्रोविंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब हम वोट काउंटिंग का तरीका देखते हैं। सपोज पंजाब की सेवन जनरल सीट्स पर इलेक्शन हो रहे हैं और कोटा है 51, यानी 51 वोट्स चाहिए एक कैंडिडेट को इलेक्ट होने के लिए। जब इलेक्शन कमीशन बैलेट पेपर देखेगा तो वो उन कैंडिडेट्स को इलेक्टेड डिक्लेयर कर देगा जो एटलीस्ट 51 वोटर्स की फर्स्ट चॉइस होंगे। अगर कोई कैंडिडेट 51 से ज़्यादा लोगों की फर्स्ट चॉइस होगा तो उसकी 51 से सरप्लस जो वोट होंगे तो वो दूसरे कैंडिडेट्स को ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। इसी तरह वो कैंडिडेट जो सबसे कम लोगों की फर्स्ट चॉइस होंगे तो उनके वोट्स को भी दूसरे मेंबर्स की तरफ ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। ये ट्रांसफरिंग का प्रोसेस उस वक्त तक चलता रहेगा जब तक तमाम सीट्स फिल हो जाएंगी और जो बाकी कैंडिडेट बच जाएंगे उनको एक्सक्लूड कर दिया जाएगा इस प्रोसेस से। सीट्स फिल हो गई, उसके बाद जो कैंडिडेट होंगे वो हार जाएंगे, वो इस प्रोसेस से बाहर हो जाएंगे।
ये था Pakistan की सेनेट के इलेक्शन का तरीका। हम Pakistan की Parliament के दोनों हाउसेस के बारे में जान चुके हैं। अब हम देखते हैं कि Parliament की क्या Responsibilities हैं और क्या पावर्स हैं। Pakistan की Parliament की तीन मेजर Responsibilities हैं। नंबर वन, Pakistan की Parliament मुल्क के लिए कानून बनाती है। कानून बनाने के इस प्रोसेस को लेजिस्लेशन कहा जाता है। Pakistan की Parliament का दूसरा काम यह है कि वो Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन में वक्त की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए अमेंडमेंट्स कर सकती है। और Pakistan की Parliament का तीसरा काम यह है कि वो Pakistan की Executive को मॉनिटर करती है और उसको कंट्रोल करती है। चलिए Parliament के इन फंक्शंस को डिटेल में स्टडी करते हैं। लेजिस्लेशन इन Pakistan. Parliament का जो कानून बनाने का पूरा प्रोसेस है उसे लेजिस्लेशन कहते हैं। लेजिस्लेशन के प्रोसेस को समझने से पहले हम लेजिस्लेटिव लिस्ट के बारे में जान लेते हैं। चूंकि Pakistan एक फेडरेशन है, इसलिए कानून साजी की जो पावर है वो सेंट्रल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के दरमियान डिवाइड की गई है। यानी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनके मुतल्लिक सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट ही लाज बना सकती है और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनके मुतल्लिक सिर्फ प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स ही लाज बना सकती हैं। वो एरियाज जिनके मुतल्लिक सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट ही लॉ बना सकती है उन्हें फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट में शामिल किया गया है। फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट में शामिल आइटम्स हैं defence, currency, foreign affair, migration, communication वगैरह वगैरह। इसके बरअक्स वो आइटम्स जिन पर सिर्फ प्रोविंशियल गवर्नमेंट ही लाज बना सकती है उन्हें प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव लिस्ट में शामिल किया गया है और वो हैं पुलिस, माइनिंग, एग्रीकल्चर वगैरह वगैरह। अगर आप कंप्लीट फेडरल और प्रोविंशियल लिस्ट देखना चाहते हैं तो आप Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन का स्केड्यूल नंबर फोर देख सकते हैं। जो Pakistan की Parliament है वो सिर्फ और सिर्फ फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट में मौजूद आइटम्स पर ही कानून साजी कर सकती है। अब हम देखते हैं कि Pakistan में लेजिस्लेशन का प्रोसेस कैसे काम करता है। लेजिस्लेशन का प्रोसेस Parliament के किसी हाउस में बिल को प्रेजेंट करने से स्टार्ट होता है। एक बिल Parliament के किसी भी हाउस में ओरिजिनेट हो सकता है, लेकिन आमतौर पर ज़्यादातर बिल्स National Assembly में ही ओरिजिनेट होते हैं, लेकिन कुछ बिल्स सेनेट में भी ओरिजिनेट हो सकते हैं। अगर वो हाउस जिसमें बिल ओरिजिनेट हुआ है वो उसे पास कर देता है तो बिल को दूसरे हाउस में भेज दिया जाएगा। Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक एक बिल को, एक नॉर्मल बिल को पास करने के लिए सिर्फ सिंपल मेजॉरिटी चाहिए। अगर दूसरा हाउस उस बिल को किसी भी अमेंडमेंट के बगैर पास कर देता है तो वो बिल प्रेसिडेंट की तरफ रेफर कर दिया जाएगा। लेकिन अगर दूसरा हाउस बिल में कुछ अमेंडमेंट्स करता है तो बिल को पहले हाउस की तरफ दोबारा भेज दिया जाएगा, और अगर पहला हाउस दूसरे हाउस की अमेंडमेंट्स को एक्सेप्ट करता है और बिल को पास कर देता है तो बिल को प्रेसिडेंट की तरफ भेजा जाएगा। लेकिन अगर पहला हाउस दूसरे हाउस की अमेंडमेंट्स को नहीं मानता, यानी कि वो उस बिल को पास नहीं करता, तो Parliament का एक ज्वाइंट सिटिंग बुलाई जाएगी।
इस सिटिंग में सेनेट और नेशनल असेंबली दोनों के मेंबर्स मौजूद होंगे। वो बिल जो Parliament के एक हाउस ने अमेंडमेंट की वजह से रिजेक्ट किया था, उस बिल को ज्वाइंट सिटिंग में प्रेजेंट किया जाएगा। अगर ज्वाइंट मीटिंग में मौजूद मेंबर्स की सिंपल मेजॉरिटी उस बिल को पास कर देती है तो वो बिल प्रेसिडेंट की तरफ रेफर कर दिया जाएगा। लेकिन अगर ज्वाइंट सिटिंग की मेजॉरिटी उस बिल को पास नहीं करती तो वो बिल डेड हो जाएगा। जब एक बिल Parliament से पास होने के बाद प्रेसिडेंट के पास जाता है तो प्रेसिडेंट के पास दो ऑप्शंस होते हैं। पहला ऑप्शन ये है कि वो बिल पर साइन कर दे। अगर प्रेसिडेंट ऐसा करता है तो वो बिल लॉ बन जाता है। और प्रेसिडेंट के पास दूसरा ऑप्शन ये है कि वो उस बिल को वापस Parliament की तरफ भेज दे और Parliament से रिक्वेस्ट करे कि वो बिल में कुछ खास चेंजेस करे। जब कोई बिल प्रेसिडेंट के पास से वापस Parliament में आता है तो Parliament की एक ज्वाइंट मीटिंग बुलाई जाती है। अगर Parliament की ज्वाइंट सिटिंग में इस बिल को सिंपल मेजॉरिटी से दोबारा पास कर दिया जाता है तो बिल को दोबारा प्रेसिडेंट की तरफ रेफर किया जाएगा। जब दूसरी मर्तबा Parliament बिल को प्रेसिडेंट के सामने पेश करती है तो प्रेसिडेंट के पास सिर्फ 10 दिन होते हैं। अगर प्रेसिडेंट 10 दिन के अंदर अंदर बिल को मंजूरी दे देता है तो ठीक, लेकिन अगर प्रेसिडेंट 10 दिन के अंदर अंदर बिल को मंजूरी नहीं देता तो बिल ऑटोमेटिकली लॉ बन जाता है। यानी जब दूसरी दफ़ा Parliament किसी बिल को पास कर देती है तो प्रेसिडेंट उसको किसी भी तरह रोक नहीं सकता। ये था एक नॉर्मल बिल को पास करने का तरीका, लेकिन जो मनी बिल्स होते हैं उनको पास करने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि मनी बिल्स क्या होते हैं। ऐसा कोई भी बिल जो लॉ बनने के बाद या तो Pakistan के अवाम पर न्यू टैक्सेस इम्पोज करेगा या फिर कौमी ख़जाने में से अवाम के पैसे खर्च करने की Executive को इजाज़त देगा, ऐसे बिल को मनी बिल कहते हैं। फॉर एग्जांपल बजट। बजट ऐसा बिल होता है जो अवाम पर टैक्सेस भी इम्पोज कर सकता है और Executive को इस बात की इजाज़त दे सकता है कि वो कौमी ख़जाने से पैसे निकाल कर किसी प्रोजेक्ट के लिए या फिर किसी भी और मकसद के लिए खर्च कर सके। Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक एक मनी बिल हमेशा नेशनल असेंबली में ओरिजिनेट होता है। एक मनी बिल किसी भी सूरत में सेनेट में ओरिजिनेट नहीं हो सकता, यानी सेनेट का कोई भी मेंबर कोई मनी बिल पेश नहीं कर सकता। जब एक मनी बिल नेशनल असेंबली में पेश होता है तो उसकी एक कॉपी सेनेट में भी भेज दी जाती है। सेनेट उस मनी बिल पर बहस कर सकता है और वो नेशनल असेंबली को उस बिल में चेंजेस करने के लिए सजेशंस भी दे सकता है। लेकिन सेनेट के पास ये पावर नहीं है कि वो उस मनी बिल पर वोटिंग करे, यानी सेनेट का मनी बिल पास होने में कोई ख़ास रोल नहीं होता। सेनेट ने जो भी सजेशन वगैरह देनी होती हैं वो भी उसको 14 डेज के अंदर अंदर देनी होती हैं और सेनेट की इन सजेशंस की भी कोई ख़ास वैल्यू नहीं होती, क्योंकि ये नेशनल असेंबली की डिस्क्रिशन है कि वो सेनेट की सजेशंस को कंसीडर करे या फिर ना करे। चूँकि एक मनी बिल नेशनल असेंबली में ही पेश होता है तो इसको नेशनल असेंबली ही पास कर सकती है या फिर रिजेक्ट कर सकती है। अगर नेशनल असेंबली किसी मनी बिल को रिजेक्ट कर देती है तो वो बिल डेड हो जाता है, लेकिन अगर नेशनल असेंबली एक मनी बिल को पास कर दे तो वो सीधा प्रेसिडेंट की तरफ रेफर कर दिया जाता है।
जब एक मनी बिल नेशनल असेंबली से पास हो जाता है तो प्रेसिडेंट को हर सूरत में उस बिल को एसेंट देना होता है। लेकिन अगर प्रेसिडेंट 10 दिन के अंदर अंदर एक मनी बिल को एसेंट नहीं देता तो वो बिल ऑटोमेटिकली लॉ बन जाता है। यानी जो मनी बिल है उसके केस में प्रेसिडेंट के पास कोई पावर नहीं है, वो Parliament को नहीं कह सकता कि इसमें ये चेंजेस की जाएं। ये था Parliament का पहला इंपॉर्टेंट फंक्शन, यानी कानून साजी या फिर लेजिस्लेशन। चलिए अब हम देखते हैं कि Parliament Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट कैसे करती है। Pakistan की Parliament का दूसरा जो इंपॉर्टेंट फंक्शन है वो है Pakistan की कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करना। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने का प्रोसीजर क्या है। कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने के लिए जो बिल होता है वो Parliament के किसी भी हाउस में ओरिजिनेट हो सकता है, यानी वो सेनेट के मेंबर भी पेश कर सकते हैं और नेशनल असेंबली के मेंबर भी पेश कर सकते हैं। जिस हाउस में ये बिल ओरिजिनेट होता है, अगर वो हाउस इस बिल को टू थर्ड मेजॉरिटी के साथ पास कर देता है तो बिल को दूसरे हाउस में भेज दिया जाता है। यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि टू थर्ड मेजॉरिटी का मतलब ये है कि 66% मेंबर्स की मेजॉरिटी, और अगर दूसरा हाउस भी उस बिल को टू थर्ड मेजॉरिटी के साथ पास कर देता है तो ये बिल प्रेसिडेंट की तरफ रेफर कर दिया जाता है। जब एक अमेंडमेंट बिल Parliament से पास होने के बाद प्रेसिडेंट के पास जाता है तो प्रेसिडेंट को हर सूरत में उस बिल को एसेंट देना होता है। यहां पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको पता होना चाहिए। अगर किसी अमेंडमेंट बिल ने किसी प्रोविंस का एरिया कम या फिर ज्यादा करना होगा तो उस बिल को न सिर्फ Parliament पास करेगी बल्कि उस प्रोविंस की लेजिस्लेटिव असेंबली की टू थर्ड मेजॉरिटी की मंजूरी भी चाहिए होगी जिस प्रोविंस की बाउंड्रीज उस बिल की वजह से चेंज होंगी। फॉर एग्जाम्पल, एक ऐसा बिल है जिसकी वजह से पंजाब जो प्रोविंस है इसका एरिया जो है वो बढ़ जाएगा। ठीक है, सबसे पहले ये होगा कि Parliament एक अमेंडमेंट बिल पास करेगी, उसके बाद वो बिल आएगा पंजाब असेंबली में, ठीक है, जो प्रोविंशियल असेंबली है उसमें आएगा। अगर प्रोविंशियल असेंबली की टू थर्ड मेजॉरिटी भी उस बिल को पास कर देती है तो उसके बाद ही वो प्रेसिडेंट के पास जाएगा। अगर ये प्रोविंशियल असेंबली उस बिल को पास नहीं करती तो वो बिल रिजेक्ट हो जाएगा, डेड हो जाएगा। तो ऐसे Pakistan की Parliament Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करती है। लेकिन यहाँ पे आपने एक चीज़ याद रखनी है, Pakistan की Parliament Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन को इस तरह अमेंड नहीं कर सकती कि Pakistan का पॉलिटिकल सिस्टम ही बदल जाए। अगर Parliament ऐसा करने की कोशिश करेगी तो Pakistan की judiciary या फिर आप कह लें कि Pakistan का जो सुप्रीम कोर्ट है वो उस तरह की अमेंडमेंट को नल एंड वॉइड करार दे सकता है। ये था Pakistan की Parliament का दूसरा इंपॉर्टेंट फंक्शन। अब हम Pakistan की Parliament के थर्ड इंपॉर्टेंट फंक्शन की तरफ आते हैं। Parliament का थर्ड फंक्शन ये है कि वो Executive को मॉनिटर करे और उसे कंट्रोल करे। Executive की एक्टिविटीज़ को मॉनिटर करने के लिए Parliament के दोनों हाउसेज में डिफरेंट कमेटीज़ बनी हुई हैं। हर डिपार्टमेंट के लिए एक कमेटी है, जैसे फॉरेन डिपार्टमेंट है उसके लिए एक कमेटी बनी हुई है नेशनल असेंबली में और एक कमेटी बनी हुई है सेनेट के अंदर। उन कमेटीज़ का काम सिर्फ और सिर्फ ये है कि वो जो फॉरेन डिपार्टमेंट जो काम कर रहा है, जो उसकी एक्टिविटीज़ हैं, उसको मॉनिटर करे। अगर वो कोई गलती करता है तो फॉरेन मिनिस्ट्री के जो लोग हैं, यानी जो मिनिस्टर है फॉरेन मिनिस्टर, उसको असम्बली में बुलाया जाएगा, उससे क्वेश्चन वगैरह किए जाएंगे। तो इस तरह मॉनिटर किया जाता है। इस तरह जो दूसरी मिनिस्ट्रीज़ हैं, वाटर हो गया, एनर्जी हो गया, फूड हो गया वगैरह वगैरह, तो इस तरह हर मिनिस्ट्री के पीछे Legislature में यानी Parliament में एक कमेटी मौजूद होती है जो उस डिपार्टमेंट को मॉनिटर करती है। इसके अलावा Parliament Executive को मुंदरजा ज़ैल तरीक़ों से कंट्रोल करती है। फॉर एग्जांपल, जो बजट होता है वो Parliament पास करती है। बजट का मतलब ये है कि वो Executive को अलाउ करती है कि वो कितने टैक्सेस लगा सकती है और कितने अखराजात वो कर सकती है। तो ये सारा कंट्रोल किसके पास पास होता है? National Assembly के पास होता है, जो Parliament का एक हिस्सा है। Parliament Executive के हेड यानी प्राइम मिनिस्टर को न सिर्फ इलेक्ट करती है बल्कि उसको रिमूव भी कर सकती है। तो इस तरह भी जो Parliament है उसका एक कंट्रोल है Executive के ऊपर। इसी तरह प्राइम मिनिस्टर और उसके मिनिस्टर्स को National Assembly के सामने पेश किया जा सकता है और उनसे हर तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं जिनके वो जवाब देने के पाबंद हैं। This is all about the Parliament of Pakistan. Executive of Pakistan. जैसा कि मैंने पहले कहा कि Pakistan की गवर्नमेंट की तीन ब्रांचेस हैं, Legislature, Executive और Judiciary. Legislature के बारे में हम जान चुके हैं, अब हम Executive की तरफ आते हैं। Pakistan का प्राइम मिनिस्टर और उसकी कैबिनेट और वो तमाम इंस्टीट्यूशन जो प्राइम मिनिस्टर के अंडर काम करती हैं वो Executive का हिस्सा हैं। Pakistan का political system the principle of fusion of powers पर बेस्ड है। Fusion of power का मतलब ये है कि जो Executive है, जो Executive के मेंबर्स हैं, उन्हें Legislature में से इलेक्ट किया जाता है और Executive न सिर्फ Legislature के सामने रिस्पॉन्सिबल होती है बल्कि Legislature पर डिपेंडेंट भी होती है। फॉर एग्जांपल, Pakistan का प्राइम मिनिस्टर और उसकी कैबिनेट के तमाम मेंबर्स National Assembly या सेनेट के मेंबर्स होते हैं और प्राइम मिनिस्टर को National Assembly इलेक्ट भी करती है और उसे उसकी सीट से हटा भी सकती है। तो चलिए प्राइम मिनिस्टर और उसकी कैबिनेट के बारे में थोड़ा डिटेल में जानते हैं। Prime Minister of Pakistan. Pakistan के प्राइम मिनिस्टर को चीफ Executive भी कहा जाता है क्योंकि प्राइम मिनिस्टर Executive ब्रांच का हेड होता है और वो मुल्क के तमाम Executive फंक्शंस को परफॉर्म करता है और उनको परफॉर्म करने का वो रिस्पॉन्सिबल होता है। चूँकि प्राइम मिनिस्टर एक इंडिविजुअल होता है और एक इंडिविजुअल के लिए ये पॉसिबल नहीं है कि वो पूरे मुल्क को सिंगल हैंडेडली चलाए, इसलिए प्राइम मिनिस्टर को एक टीम असिस्ट करती है जिसे प्राइम मिनिस्टर की कैबिनेट कहते हैं। और जो कैबिनेट के मेंबर्स होते हैं उन्हें मिनिस्टर्स कहा जाता है। Pakistan में प्राइम मिनिस्टर और उसके मिनिस्टर न सिर्फ Executive ब्रांच चलाते हैं बल्कि वो Legislature के मेंबर्स भी होते हैं, यानी वो कानून साजी में भी पार्टिसिपेट करते हैं। चलिए देखते हैं कि प्राइम मिनिस्टर और उसके मिनिस्टर्स को कैसे इलेक्ट किया जाता है। जब नेशनल असेंबली का इलेक्शन होता है तो उसके बाद नेशनल असेंबली जो सबसे पहला काम करती है वो ये है कि वो एक स्पीकर और एक डिप्टी स्पीकर को इलेक्ट करती है। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के इलेक्शन के बाद प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन होता है। प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन के दौरान हर पार्टी के पास ये राइट होता है कि वो प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट के लिए अपना एक कैंडिडेट अपॉइंट करे, लेकिन आमतौर पर वो पार्टीज जिनके पास नेशनल असेंबली में सीट्स कम होती हैं वो अपना कैंडिडेट मैदान में नहीं उतारती और 100% चांसेस होते हैं कि उस पॉलिटिकल पार्टी का कैंडिडेट इलेक्शन में जीतेगा जिसकी नेशनल असेंबली में सबसे ज़्यादा सीट्स होती हैं। इन प्रैक्टिस प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन में दो या दो से ज़्यादा कैंडिडेट मौजूद होते हैं। स्पीकर के इलेक्शन के बाद एक टाइम फिक्स किया जाता है जिस टाइम पर प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन होते हैं। इस इलेक्शन में नेशनल असेंबली के तमाम मेंबर्स अपना वोट कास्ट करते हैं, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ याद रखनी है कि प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन में सेनेट के मेंबर्स का कोई रोल नहीं होता, यानी वो वोट कास्ट नहीं करते। वोटिंग के बाद वोट्स की काउंटिंग होती है और उस कैंडिडेट को विनर डिक्लेयर कर दिया जाता है जो टोटल वोट्स की एब्सोल्यूट मेजॉरिटी हासिल करता है। एब्सोल्यूट मेजॉरिटी का मतलब यह है कि 50% वोट प्लस 1 वोट। Pakistan की नेशनल असेंबली में 336 मेंबर्स हैं, तो इसलिए एक कैंडिडेट को प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए एटलीस्ट 169 वोट्स की ज़रूरत होती है। अगर पीएम के इलेक्शन के दौरान कोई भी कैंडिडेट एब्सोल्यूट मेजॉरिटी हासिल नहीं कर सकता तो वोटिंग दोबारा होगी और दूसरी वोटिंग में सिर्फ दो ही कैंडिडेट पार्टिसिपेट करेंगे। ये वो दो कैंडिडेट्स होंगे जो पहली दफ़ा वोटिंग में टॉप टू पोजीशंस पर थे। दूसरी वोटिंग में उस कैंडिडेट को विनर डिक्लेयर कर दिया जाता है जो ज़्यादा वोट लेता है। अगर वोटिंग दूसरी दफ़ा हो तो उसमें एक कैंडिडेट को विनर बनने के लिए एब्सोल्यूट मेजॉरिटी लेने की ज़रूरत नहीं है, उसको जस्ट दूसरे मेंबर से ज़्यादा वोट लेने हैं। प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शन में जो कैंडिडेट विनर डिक्लेयर होगा वो मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बन जाएगा, लेकिन बाकायदा तौर पर प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए उस कैंडिडेट को प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट एज्यूम करने के लिए प्रेसिडेंट बुलाता है और वो विनर कैंडिडेट प्रेसिडेंट के सामने और Parliament के सामने हल्फ लेता है, हल्फ यानी ओथ लेता है। ओथ लेने के बाद वो मेंबर बाकायदा तौर पर मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बन जाता है। जब प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट हो जाता है तो वो अपनी कैबिनेट बनाता है। इस मकसद के लिए प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट के सामने उन मेंबर्स की लिस्ट पेश करता है जिनको वो अपनी कैबिनेट का मेंबर बनाना चाहता है। प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर की दी गई लिस्ट के मुताबिक मिनिस्टर्स को अपॉइंट करता है। यहाँ पे प्रेसिडेंट के पास ये पावर नहीं है कि वो प्राइम मिनिस्टर की दी गई लिस्ट में कोई तब्दीली कर सके या उसको रिजेक्ट कर सके। दूसरे अल्फाज में प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस का पाबंद होता है। प्राइम मिनिस्टर अपनी कैबिनेट के लिए मेंबर्स को नेशनल असेंबली और सेनेट दोनों से ले सकता है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन दो कंडीशंस यहाँ पे रखता है। पहली कंडीशन ये है कि कैबिनेट की स्ट्रेंथ Parliament की स्ट्रेंथ की 11 परसेंट से ज़्यादा नहीं होगी और दूसरी कंडीशन ये है कि कैबिनेट के 25 परसेंट से ज़्यादा मेंबर्स सेनेट से इलेक्ट नहीं किए जाएंगे। कैबिनेट के मेंबर्स के अलावा प्राइम मिनिस्टर अपने लिए फाइव स्पेशल एडवाइज़र भी अपॉइंट कर सकता है। ये स्पेशल एडवाइज़र जो है ये Parliament के मेंबर हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। अभी तक हमने ये देखा कि प्राइम मिनिस्टर को कैसे इलेक्ट किया जाता है। अब हम देखते हैं कि प्राइम मिनिस्टर को रिमूव कैसे किया जा सकता है। प्राइम मिनिस्टर को उसकी पोस्ट से रिमूव करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका यह है कि प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर को कहे कि वो नेशनल असेंबली से वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले। जब प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर को ये कहेगा तो प्राइम मिनिस्टर नेशनल असेंबली में जाएगा और नेशनल असेंबली से वोट ऑफ कॉन्फिडेंस डिमांड करेगा। इसके बाद एक फिक्स टाइम पर वोटिंग होगी और अगर नेशनल असेंबली की एब्सोल्यूट मेजॉरिटी यानी एटलीस्ट 169 मेंबर प्राइम मिनिस्टर के हक में वोट डालते हैं तो prime minister vote of confidence secure कर लेगा। लेकिन अगर प्राइम मिनिस्टर एब्सोल्यूट मेजॉरिटी की सपोर्ट हासिल नहीं कर सकता तो वो प्राइम मिनिस्टर की सीट से खुद ब खुद रिमूव हो जाएगा। प्राइम मिनिस्टर को उसकी सीट से रिमूव करने का दूसरा तरीका यह है कि प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ नेशनल असेंबली के 20 percent members vote of no confidence लेके आए और अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के इस रेजोल्यूशन को नेशनल असेंबली की एब्सोल्यूट मेजॉरिटी पास कर दे तो प्राइम मिनिस्टर ऑटोमेटिकली अपनी पोस्ट से रिमूव हो जाएगा। लेकिन अगर ये रेजोल्यूशन नेशनल असेंबली की एब्सोल्यूट मेजॉरिटी पास ना करे, यानी वो प्राइम मिनिस्टर के ख़िलाफ़ ना जाएं, तो प्राइम मिनिस्टर अपनी पोस्ट पर इंटैक्ट रहेगा। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के फेल होने की सूरत में अगले सिक्स मंथ के अंदर दोबारा उस प्राइम मिनिस्टर के ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस नहीं लाया जा सकता। जहां तक कैबिनेट के मेंबर के रिमूवल की बात है तो प्राइम मिनिस्टर किसी भी मिनिस्टर को किसी भी वक्त कैबिनेट से रिमूव कर सकता है, लेकिन अक्सर ऐसा होता नहीं है क्योंकि जो भी मिनिस्टर्स होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर की अपनी पार्टी से होते हैं, तो वो अपनी पार्टी के मेंबर्स को इस तरह कैबिनेट से रिमूव नहीं कर सकता। अगर वो ऐसा करता है तो पार्टी के अंदर डिस्प्यूट आता है और प्राइम मिनिस्टर की जो अपनी पोजीशन है वो भी इनसिक्योर होने के ख़तरात होते हैं। अब हम देखते हैं कि प्राइम मिनिस्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी और पावर्स क्या होती हैं। प्राइम मिनिस्टर कुछ मेजर अपॉइंटमेंट्स करने का रिस्पॉन्सिबल होता है। जैसे प्राइम मिनिस्टर तमाम फेडरल सेक्रेटरीज को अपॉइंट करता है, इसके अलावा तमाम प्रोविंसेस के चीफ सेक्रेटरीज को भी प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करता है। इसी तरह आर्मी में जो मेजर अपॉइंटमेंट्स होती हैं वो भी प्राइम मिनिस्टर ही करता है। इसके अलावा तमाम प्रोविंसेस के गवर्नर जो होते हैं वो प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पर ही अपॉइंट करता है। ये थी प्राइम मिनिस्टर की अपॉइंटमेंट्स वाली पावर्स। इसी तरह अगर प्राइम मिनिस्टर चाहे तो वो किसी भी मैटर पर रेफरेंडम करवा सकता है, यानी Parliament में कोई इशू आता है तो प्राइम मिनिस्टर चाहता है कि इस पे Parliament के बजाय वोटिंग जो है वो अवाम करे, अवाम ये डिसाइड करे कि ये बिल पास होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए। तो इस मकसद के लिए वो किसी भी मैटर पर रेफरेंडम करवा सकता है। लेकिन रेफरेंडम करवाने के लिए ये ज़रूरी है कि Parliament की जॉइंट सिटिंग इस बात की मंजूरी दे कि किसी ख़ास मैटर पर रेफरेंडम होना चाहिए या फिर नहीं होना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर की जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पावर है वो ये है कि वो नेशनल असेंबली को किसी भी वक्त डिसॉल्व कर सकता है। नेशनल असेंबली को डिसॉल्व करने के लिए प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट को एडवाइस करता है कि वो नेशनल असेंबली को डिसॉल्व कर दे, और प्रेसिडेंट पर ये लाजमी होता है कि वो प्राइम मिनिस्टर की इस एडवाइस को फॉलो करे। President of Pakistan, हमने Executive और Legislature के बारे में जान लिया है। अब हम Pakistan के प्रेसिडेंट के बारे में जानते हैं। Pakistan का president nominal head of the state होता है, यानी अगरचे president head of the state होता है लेकिन उसके पास कोई ख़ास पावर नहीं होती, इसलिए इसको हम कहते हैं nominal head of the state. सबसे पहले हम देखते हैं कि Pakistan के प्रेसिडेंट को कैसे इलेक्ट किया जाता है। Who elects the President of Pakistan? Pakistan के प्रेसिडेंट को एक इलेक्टोरल कॉलेज इलेक्ट करता है। इस कॉलेज में नेशनल असेंबली के तमाम मेंबर शामिल होते हैं, सेनेट के तमाम मेंबर शामिल होते हैं। इसके अलावा तमाम प्रोविंशियल असेंबलीज के मेंबर्स भी इस इलेक्टोरल कॉलेज में शामिल होते हैं। लेकिन यहाँ पे एक ट्विस्ट है, वो ये है कि तमाम मेंबर के वोट्स की वैल्यू जो है वो इक्वल नहीं होती। इसकी रीज़न ये है कि जो प्रोविंशियल असेंबली हैं उनकी न्यूमेरिकल जो स्ट्रेंथ है वो इक्वल नहीं है, क्योंकि Pakistan एक फेडरेशन है, उसमें तमाम यूनिट्स जो है वो इक्वल होती हैं, तो इसलिए उनकी जो वोटिंग पावर है वो भी इक्वल होनी चाहिए। तमाम प्रोविंशियल असेंबलीज को इक्वल रिप्रेजेंटेशन देने के लिए बड़ी जो प्रोविंशियल असेंबली हैं उनके मेंबर के वोट्स की वैल्यू को कम कर दिया जाता है और जो छोटी असेंबलीज हैं उनकी मेंबर के वोट्स की वैल्यू को बढ़ा दिया जाता है। यहाँ पर नेशनल असेंबली और सेनेट के हर मेंबर को एक वोट दिया जाता है। इसी तरह जो Pakistan की सबसे छोटी प्रोविंशियल असेंबली है, यानी बलूचिस्तान की प्रोविंशियल असेंबली, उसके हर एक मेंबर को एक वोट दिया जाता है। इसके बरअक्स पंजाब के 5.70 मेंबर्स को एक वोट दिया जाता है। इसी तरह केपी के 1.990 यानी कि टू मेंबर्स को एक वोट दिया जाता है और सिंध के 2.58 मेंबर्स को एक प्रेसिडेंशियल वोट दिया जाता है। ये जो वैल्यूज़ हैं यानी 5.70, 1.90 और 2.58, ये मुतलका प्रोविंशियल असेंबली के मेंबर्स की तादाद को सबसे छोटी प्रोविंशियल असेंबली यानी कि बलूचिस्तान नेशनल असेंबली के मेंबर्स की तादाद से डिवाइड करके निकाला जाता है। फॉर एग्जांपल पंजाब असेंबली के टोटल मेंबर्स की तादाद 371 है और बलूचिस्तान असेंबली जो सबसे छोटी असेंबली है उसके मेंबर्स की तादाद है 65। अगर हमने ये जानना हो कि पंजाब असेंबली के कितने मेंबर्स को एक वोट मिलेगा, ये बात हो रही है कि इसमें प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में, ठीक है, तो इसके लिए हमें 371 को 65 से डिवाइड करना होगा। इस डिवीजन से हमें जो आंसर मिलता है वो है 5.7, यानी कि जो पंजाब असेंबली के 5.70, अगर इसको राउंड ऑफ करें तो ये सिक्स मेंबर बनते हैं। तो सिक्स मेंबर जो वोट डालेंगे तो वो नेशनल असेंबली और सेनेट और इसी तरह बलूचिस्तान असेंबली के एक वोट के बराबर होगा। हमने ये देख लिया कि डिफरेंट असेंबली के मेंबर्स के वोट की वैल्यू क्या होगी। अब इलेक्शन की तरफ चलते हैं। सबसे पहले इलेक्शन का एक दिन फिक्स होगा और उस दिन पर वोटिंग होगी। हर वोटर को एक बैलेट पेपर मिलेगा, इस पर तमाम कंटेस्टेंट के नाम लिखे होंगे, यानी तमाम वो कैंडिडेट जो प्रेसिडेंट का इलेक्शन लड़ रहे हैं उनके नाम लिखे होंगे। और वोटर जो होगा उसको अपने पसंदीदा कैंडिडेट के सामने एक स्टैंप लगानी होगी। यहाँ पे सिर्फ वो एक कैंडिडेट के सामने ही स्टैंप लगा सकता है। जब तमाम वोटर्स अपना वोट कास्ट कर लेंगे उसके बाद वोट की काउंटिंग होगी। जिस कैंडिडेट ने सबसे ज़्यादा वोट हासिल किए हैं, यानी सिंपल मेजॉरिटी जिसने हासिल की है, वो विनर डिक्लेयर हो जाएगा और जो विनर डिक्लेयर होगा वो मुल्क का प्रेसिडेंट बन जाएगा। Conditions to become the president of Pakistan. Presidency का कैंडिडेट बनने के लिए मुंदरजा ज़ैल कंडीशंस है। एक कैंडिडेट हमेशा मुस्लिम होना चाहिए, कोई भी नॉन मुस्लिम जो है वो Pakistan का प्रेसिडेंट नहीं बन सकता, तो इसलिए कोई भी नॉन मुस्लिम प्रेसिडेंसी का कैंडिडेट नहीं हो सकता। इसके अलावा एक कैंडिडेट की एज एटलीस्ट 45 होनी चाहिए, यानी इससे अगर यंगर होगा तो वो प्रेसिडेंट नहीं बन सकता।
और वो कैंडिडेट नेशनल असेंबली और सेनेट का मेंबर बनने के लिए क्वालिफाइड होना चाहिए, यानी वो तमाम क्वालिफिकेशन जो हमने नेशनल असेंबली और सेनेट के मेंबर्स के लिए देखी थी वो प्रेसिडेंट के कैंडिडेट में भी मौजूद होनी चाहिए। Terms of the office of the President of Pakistan. President की जो टर्म है इसके पाँच साल होते हैं और एक कैंडिडेट लगातार दो से ज़्यादा टर्म्स के लिए Pakistan का प्रेसिडेंट नहीं बन सकता। लेकिन यहाँ पे ये बात आपने याद रखनी है कि दो लगातार टर्म्स यानी कंसेक्यूटिव टर्म्स के अलावा तीसरी दफ़ा एक पर्सन Pakistan का प्रेसिडेंट बन सकता है। अगर प्रेसिडेंट ने रिज़ाइन करना हो किसी भी वजह से तो वो अपना रेजिग्नेशन लेटर नेशनल असेंबली के स्पीकर के पास सबमिट करवाएगा। Impeachment of the president. Pakistan के प्रेसिडेंट को पॉलिटिकल बेसिस पर उसकी पोस्ट से नहीं हटाया जा सकता। अलबत्ता अगर प्रेसिडेंट की मेंटल या फिजिकल कंडीशन ऐसी हो किसी भी वजह से, किसी बीमारी की वजह से, किसी एक्सीडेंट वगैरह की वजह से कि वो अपनी जिम्मेदारियां निभाने के काबिल ना रहे तो उसको इम्पीच यानी कि अपनी पोस्ट से रिमूव किया जा सकता है। इसी तरह अगर प्रेसिडेंट कोई कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन करता है तो इस केस में भी उसे उसकी पोस्ट से रिमूव किया जा सकता है। इसको कहते हैं impeachment. The process of impeachment of the president. President को इम्पीच करने का प्रोसेस उस वक्त स्टार्ट होता है जब सेनेट या नेशनल असेंबली के 50 परसेंट मेंबर्स प्रेसिडेंट के खिलाफ इम्पीचमेंट के लिए एक रेजोल्यूशन सबमिट करवाते हैं। अगर इम्पीचमेंट की रेजोल्यूशन सेनेट में सबमिट करवाई जाती है तो सेनेट का चेयरमैन इस रेजोल्यूशन को नेशनल असेंबली के स्पीकर की तरफ रेफर करेगा। अगर ये रेजोल्यूशन नेशनल असेंबली में आता है तो ये डायरेक्टली नेशनल असेंबली के स्पीकर की तरफ जाएगा। इम्पीचमेंट के रेजोल्यूशन सबमिट होने के पंद्रह दिन के अंदर अंदर नेशनल असेंबली का स्पीकर Parliament की एक ज्वाइंट मीटिंग कॉल करेगा। इस मीटिंग में प्रेसिडेंट के खिलाफ प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होगी और इस दौरान प्रेसिडेंट Parliament में आके अपनी बेगुनाही साबित करने के लिए दलाइल वगैरह भी दे सकता है। इम्पीचमेंट का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट होने के बाद एक वोटिंग होगी। अगर Parliament यानी सेनेट और नेशनल असेंबली दोनों की टू थर्ड मेजॉरिटी यानी 66.7 परसेंट मेंबर प्रेसिडेंट के ख़िलाफ़ वोट देते हैं तो प्रेसिडेंट को उसकी सीट से हटना पड़ेगा। अगर ये रेजोल्यूशन टू थर्ड मेजॉरिटी से पास नहीं होती तो प्रेसिडेंट अपनी सीट पर इंटैक्ट रहेगा। अब हम प्रेसिडेंट की पावर्स की तरफ आते हैं। जहां तक प्रेसिडेंट की पावर्स का ताल्लुक है तो मैंने आपको पहले भी बताया कि प्रेसिडेंट एक नॉमिनल जो है हेड ऑफ द स्टेट है, यानी इसके पास अपनी कुछ खास पावर्स नहीं होती। प्रेसिडेंट हर काम प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पर करता है और प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस प्रेसिडेंट के लिए बाइंडिंग होती है, यानी प्रेसिडेंट को हर सूरत में प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस माननी होती है। लेकिन ये प्राइम मिनिस्टर की जिम्मेदारी है कि वो प्रेसिडेंट को मुल्क में होने वाली तमाम डेवलपमेंट से आगाह रखे। ये प्रेसिडेंट की एक छोटी सी पावर है, यानी कि उसको इन्फॉर्म रखा जाए। उसके अलावा प्रेसिडेंट किसी भी मुजरिम की सज़ा माफ़ कर सकता है या फिर वो उसको चाहे तो वो उसको कम कर सकता है। ये प्रेसिडेंट की असली पावर है। इसी तरह प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पर नेशनल असेंबली को डिसॉल्व कर सकता है। यहाँ पे प्रेसिडेंट डिसॉल्व तो कर सकता है नेशनल असेंबली को, लेकिन सिर्फ उसी सूरत में कर सकता है जब उसको प्राइम मिनिस्टर ये एडवाइस करे कि वो नेशनल असेंबली को डिसॉल्व कर दे। इसी तरह की प्रेसिडेंट के पास कुछ और पावर्स हैं, लेकिन वो सब की सब पावर प्रेसिडेंट सिर्फ उस वक्त इस्तेमाल कर सकता है जब प्राइम मिनिस्टर उसको ऐसा करने का आ, कहे। दूसरे अल्फाज में हम ये कह सकते हैं कि जो प्रेसिडेंट है उसकी अपनी कोई ख़ास पावर नहीं है, वो उसकी जो तमाम पावर्स हैं वो डिपेंड करती हैं प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पर। हम Pakistan की Executive और Legislature के बारे में जान चुके हैं। अब हम Pakistan की Judiciary के बारे में पढ़ते हैं। Pakistan के तमाम कोर्ट्स को कलेक्टिवली Judiciary कहा जाता है और Judiciary को दो हिस्सों में डिवाइड किया जाता है। पहले हिस्से को कहा जाता है सुपीरियर Judiciary और दूसरे हिस्से को कहा जाता है सब ऑर्डिनेट Judiciary. सुपीरियर Judiciary में Pakistan का सुप्रीम कोर्ट और पांच हाई कोर्ट्स शामिल हैं। Pakistan में पांच हाई कोर्ट्स हैं: Sindh high court, Lahore high court, Peshawar high court, Balochistan high court और इस्लामाबाद हाई कोर्ट। इसके बरअक्स सब ऑर्डिनेट Judiciary में हाई कोर्ट के नीचे तमाम सिविल और क्रिमिनल कोर्ट्स शामिल हैं। चूंकि इस video में हम Pakistan के पॉलिटिकल सिस्टम को पढ़ रहे हैं, इसलिए हम इस डिटेल में नहीं जाएंगे कि Pakistan के कोर्ट्स की स्ट्रक्चर क्या है और वो कैसे काम करते हैं। हम इस video में जनरली जो Judiciary है उसकी फंक्शन देखेंगे। इस video में हम सिर्फ ये बात देखेंगे कि Pakistan की Judiciary का Pakistan के पॉलिटिकल सिस्टम में क्या रोल है। Pakistan की Judiciary के दो बेसिक फंक्शन हैं। Pakistan की Judiciary का पहला फंक्शन ये है कि ये लोगों को इंसाफ फराहम करती है और ये फंक्शन Pakistan की सुपीरियर और सब ऑर्डिनेट Judiciary दोनों परफॉर्म करते हैं। जो छोटे केसेस होते हैं वो सब ऑर्डिनेट Judiciary में जाते हैं, यानी सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स में जाते हैं और अक्सर औकात सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स में ही इन केसेस को सॉल्व कर लिया जाता है। लेकिन जो बड़े केसेस होते हैं वो अक्सर औकात सब ऑर्डिनेट Judiciary से सुपीरियर Judiciary में आ जाते हैं और इनके डिसीजन अक्सर औकात मुतलका हाई कोर्ट या फिर Supreme court of Pakistan देता है। यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी है, वो ये है कि जो सिविल और क्रिमिनल केसेस हैं वो डायरेक्टली कभी भी किसी सुपीरियर कोर्ट में नहीं दाखिल किए जा सकते, वो सबसे पहले सब ऑर्डिनेट judiciary में जाते हैं। अगर सब ऑर्डिनेट judiciary उन केसेस को सॉल्व नहीं कर सकती या फिर जो क्लाइंट है वो मुतमईन नहीं है सब ऑर्डिनेट judiciary से, तो वो हाई कोर्ट के पास जा सकता है। अगर वो हाई कोर्ट से भी मुतमईन नहीं है तो वो फिर लास्ट जो कोर्ट हमारा होता है सुप्रीम कोर्ट, वो वहाँ पे जा सकता है। ये था judiciary का पहला फंक्शन। Judiciary का जो दूसरा और शायद सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शन है वो है constitutional review of the laws passed by the legislature. जो constitutional review का जो फंक्शन है ये सिर्फ सुपीरियर कोर्ट्स यानी कि हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट ही परफॉर्म कर सकते हैं। constitutional review judiciary की उस पावर को कहते हैं जिसके थ्रू judiciary ये मेक श्योर करती है कि Parliament ने जो कानून पास किए हैं वो Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक हैं। अगर Parliament कोई भी ऐसा कानून पास करती है जो Pakistan के कॉन्स्टिट्यूशन के ख़िलाफ़ हो तो Pakistan के सुपीरियर judiciary के पास ये पावर है कि वो उस कानून को नल एंड वॉइड डिक्लेयर करे और उस कानून को मुस्तरद कर। जब Pakistan की सुपीरियर judiciary कोई हाई कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट किसी कानून को मुस्तरद कर देता है तो वो कानून मुल्क में लागू नहीं किया जा सकता। इस तरह judiciary जो है वो Legislature के ऊपर एक चेक रखती है, ठीक है। तो जब भी कोई Legislature कोई कानून पास करती है तो वो इस चीज़ का ख्याल रखती है कि वो कानून कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक होना चाहिए। और जो Legislature है उसके दिल में ये डर होता है कि अगर ये कानून कॉन्स्टिट्यूशन के थोड़ा सा भी ख़िलाफ़ हो गया तो सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट जो है वो इस कानून को नल एंड वॉइड करार देगा। ये था Pakistan की judiciary का दूसरा और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट फंक्शन।